हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं बैंक निफ्टी के बारे में। यहाँ पे आप देखेंगे कितना बेहतरीन मोमेंटम आपको देखने को मिला है। ट्रेडिंग डे लो का मार्केट ने सीधे सीधे ब्रेकडाउन दिया है। काफ़ी बेहतरीन क्विक मोमेंटम है। चाहे आप निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की बात करें, यहाँ पे भी आपको क्विक मोमेंटम देखने को मिला है। चाहे आप निफ्टी फिफ्टी की बात करें, यहाँ पे भी आपको क्विक मोमेंटम देखने को मिला है और ब्रेकडाउन मिला है। निफ्टी फिफ्टी में बहुत कुछ है समझने लायक कि ये रेंज हमने डिस्कस की हुई है। पहले ऊपर मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, नीचे सपोर्ट लिया, वापस गया, फिर से रेजिस्टेंस जोन पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, फिर से वहीं पे सपोर्ट लिया, ब्रेकडाउन दिया, अपने यहाँ पे ट्रेडिंग डे लो का भी ब्रेकडाउन दिया, प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन दिया और साथ ही साथ इस वाले सपोर्ट जोन का भी निफ्टी फिफ्टी में ब्रेकडाउन मिला। ज़्यादा डिटेल में हम निफ्टी फिफ्टी वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम फोकस करते हैं सीधे सीधे बैंक निफ्टी पे। जैसे कि एक बात और मैं यहाँ पे डिस्कस कर दूं, मैं हमेशा ही आपके साथ डिस्कस करते रहता हूँ, मार्केट में फिर से बहुत सारी नेगेटिव न्यूज आ चुकी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप नेगेटिव साइड एग्रेसिवली पोजीशंस बनाने लग जाओ, क्योंकि ध्यान से देखो मार्केट में जो ये गिरावट आई है उसके बाद मार्केट ने एक साइडवेज मोमेंटम दिखाया है। और ये किस जोन पे सपोर्ट ले रहा है, ये उसी जोन पे सपोर्ट ले रहा है जो हम वन डे के टाइम फ्रेम पे काफी दिनों से डिस्कस कर रहे हैं कि मार्केट में एक गिरावट आई थी, फिर मार्केट एक रेंज में चला गया था, इससे बाहर निकलने की कोशिश की थी, लेकिन वहीं पे भी मार्केट ने सपोर्ट लिया था और नीचे एक और सपोर्ट जोन बैठा हुआ है। तो यानी कि अग्रेसिवली नेगेटिव साइड पोजीशन अभी नहीं कहा जा सकता कि आप एग्रेसिवली नेगेटिव साइड पोजीशंस लेने लग जाए, क्योंकि नीचे हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला सपोर्ट जोन है। यहाँ पे मार्केट ने कई बार बाउंस लिया है आने के बाद, और जब तक अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया और प्राइस नीचे सस्टेन कर गया तब नेगेटिव साइड पोजीशन बनाने में बेनिफिट हो सकता है। लेकिन उससे पहले एग्रेसिवली ये नहीं कि आप फ्यूचर खरीद के बैठ जाओ कि भाई अब मार्केट गिरने वाला है, या फिर नेगेटिव न्यूज़ के कारण पी खरीदने लग जाओ कि भाई अब मार्केट गिरने वाला है, प्रॉफिट हो जाएगा। इस तरह के थॉट को अभी माइंड से निकाल देना, क्योंकि मार्केट में अभी वो भले ही मार्केट आज नेगेटिव हो, काफ़ी बड़ा आपको मूव दे दिया हो, लेकिन अभी भी नहीं जाना है जब तक कि ये वाला जो सपोर्ट जोन है इसका मार्केट ब्रेकडाउन देके प्राइस नीचे सस्टेन नहीं करता। पहली चीज़ हमने यहाँ नोट कर ली। दूसरी चीज़ और नोट करो, अभी जो एक गिरावट आ रही थी मार्केट में, अभी भी उसी रेंज में है भाई, उस रेंज से मार्केट अभी भी बाहर नहीं गया है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो रेंज बनाई थी उस ही रेंज में है, अभी उस रेंज से बाहर नहीं गया है। अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि यहाँ पे मार्केट पहले भी सपोर्ट लेके बाउंस कर चुका। अगर आप यहाँ पे फोकस करेंगे, यहाँ पे फोकस करेंगे और फिर से उसी जोन पे आ गया है, इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप सी खरीद के बैठ जाओ कि मार्केट फिर से सपोर्ट लेगा। हो सकता है यहीं पे साइडवेज हो जाए, हो सकता है इसका ब्रेकडाउन दे दे, नीचे इस वाले जोन पे सपोर्ट लेने की पॉसिबिलिटी हो, तो कुछ भी हो सकता है। इसीलिए डेली बेस पे ही काम करो। अगर कोई सेटअप बन रहा है तो उस पे काम करो, अगर सेटअप नहीं बन रहा है जबरदस्ती ट्रेड करने की कोशिश मत करो। जैसे कि आज काफ़ी बेहतरीन सेटअप बना है। कौन सा सेटअप बना था? ये बना था ट्रेडिंग डे लो का। मार्केट ने काफ़ी बेहतरीन ब्रेकडाउन दिया था, काफ़ी बेहतरीन आपको मोमेंटम भी यहाँ पे देखने को मिला था। तो आइए इसे थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं, या कल की सिचुएशन को भी हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हमें काम करना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी जानकारी दे दूं। जो ये हमने 40% का ऑफ दिया था, काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन हो रहा है कि ये ऑफ यानी कि कूपन कैसे अप्लाई करना है, वो मैं उन्हें बता देता हूँ। काफ़ी कमेंट आ रहे हैं। आप जैसे जाएंगे कोर्स पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। वहाँ पे जैसे ही आप कोर्स पे जाएंगे अवेलेबल ऑफर दिखा रहा है, उसके नीचे आपको कूपन मिल जाएगा लर्न 40 नाम से। जैसे ही आप यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे तो तुरंत ही आपका यहाँ पे 40% ऑफ हो जाएगा। ठीक है, दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। दूसरा तरीका, जहाँ पे आपको पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है उसके नीचे ही आपको दिखा रहा है वन कूपन अवेलेबल। जैसे ही आप इस पे अप्लाई पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो एक कूपन आपका एक्टिवेट हो जाएगा। पहली बार हमने 40% आपको ऑफ दिया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक दिया गया है। यहाँ से ये भी मैं आपको आइडिया दे देता हूँ यहाँ पे आपको क्या-क्या सीखने को मिलेगा। हालांकि दो कोर्सेज हैं, एक ऑप्शन वाला है और एक ये है how to trade intraday strategy. इसे आप फ्यूचर में भी अप्लाई कर सकते हैं और ऑप्शन में भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा पहले ये करो, बाद में ऑप्शन वाला कर लेना, क्योंकि ये करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इससे आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। इसमें जो भी स्ट्रेटजीज है मैं सारी चीज़ दिखा देता हूँ, इसमें क्या-क्या हम समझाने वाले हैं। पहले चैप्टर में आपको ट्रेडिंग साइकोलॉजी समझाया जाएगा। दूसरे चैप्टर में मार्केट ओपन होने से पहले आपको क्या-क्या तैयारी करनी चाहिए वो चीज़ें समझाई जाएगी। जो ये तीसरे, चौथा और पांचवा चैप्टर है, इसमें स्ट्रेटजीज बताई गई है आपको। अगर ट्रेंडिंग डेज है वहां पे आपको कौन-कौन सी स्ट्रेटजी आप देख सकते हैं, कौन सी बन सकती है मार्केट में, अगर रिवर्सल है तो किन स्ट्रेटजीज पे काम करना है, या फिर मार्केट साइडवेज है तो किन स्ट्रेटजीज पे काम करना है। फिर सिक्स चैप्टर में आपको समझाया गया है कि बड़े मोमेंटम को आपको किस तरीके से पकड़ना है। सेवन चैप्टर में आपको रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बताया गया है।
तो जल्दी से इस 40% के ऊपर का फायदा उठाइए। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएगा, आप जाके 40% फिलहाल ऑफ दिया जा रहा है, फर्स्ट टाइम ही दिया है। आइए अब हम थोड़ा सा कल का डिस्कशन कर लेते हैं कि कल के सिनेरियो को हम क्या समझेंगे। सबसे पहली चीज जहां पे फोकस करना है वो तो मैंने आपको बता दी कि नेगेटिव न्यूज है, इसका मतलब ये नहीं होता कि नेगेटिव साइड पोजीशन बना के बैठ जाओ। अगर आपका सेटअप नहीं बन रहा है, जैसे मान के चलो ये एक सपोर्ट है, यहीं पे मार्केट का प्रीवियस डे लो भी है, अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके चल रहा है तो आपका सेटअप बन रहा है, आपको प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन मिल रहा है, यहाँ पे आपका सेटअप बन रहा है तो सेटअप पे काम करो। लेकिन अगर मान के चलो मार्केट यहीं पे ही टाइम स्पेंड करने लगा और आप ग्रीन कैंडल देख के बाई कर रहे हो या रेड कैंडल देख के सेलिंग कर रहे हो, तो इसका मतलब ये नहीं होता है आप बिना सेटअप के काम करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरा, ऐसी नेगेटिव माहौल में कैरी फॉरवर्ड करने से जितना ज़्यादा बचा जा सके उतना ज़्यादा बचो, इस चीज़ को समझ लो, क्योंकि अगर कैरी फॉरवर्ड करोगे तो हो सकता है इसी क्रैश में या इसी नेगेटिव जो माहौल बना हुआ है इसी में आपके लॉसेस होने शुरू हो जाए। क्योंकि कोरोना के टाइम पे भी कई बार देखा गया था कि जैसे ही न्यूज़ आती थी कि इतने मरीज आ गए या इतने न्यूज़ यहाँ पे निकल गई, नया वेरिएंट निकल गया, तो सब सेलिंग करने की सोचते थे या नेगेटिव साइड पोजीशन लेने की सोचते थे। लेकिन एक टाइम पे मार्केट पे उन न्यूज़ का कोई खास फर्क नहीं पड़ना पड़ रहा था और मार्केट ने अपसाइड ही मोमेंटम देता गया, तो उस वजह से उन्हें काफ़ी लॉसेस का सामना करना पड़ा उस सिचुएशन पे। उन दौरान ऐसे मुझे बहुत सारे ईमेल भी आए, मैसेज भी आए, कमेंट भी आए कि इस तरह के, तो इसलिए न्यूज बेस्ड ट्रेडिंग को अवॉइड करो। कहने का पर्पज आपको सिर्फ इतना ही समझाना था। आइए अब इसे थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। <coughs> सॉरी, जैसे कि हम यहाँ पे पहली चीज हम नोट कर रहे हैं, जो हमारा प्रीवियस डे क्लोजिंग होने वाला है और प्रीवियस डे लो, ये दोनों की दोनों एक ही जोन में है। ये पहली चीज हमने नोट कर ली। दूसरी चीज हमने नोट कर ली कि मार्केट में जो ये गिरावट आई है उसके बाद यहाँ पे मार्केट ने काफी देर तक टाइम स्पेंड किया है, कहीं ना कहीं मार्केट इस लेवल की रेस्पेक्ट करता हुआ हमें नजर आ रहा है। ये चीज समझ में आ रही है। दूसरी तीसरी चीज यहाँ पे नोट करो कि मार्केट कहीं ना कहीं जो ये गिरावट आई 44,000 के नीचे कहीं ना कहीं मार्केट प्राइस सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि अगर मार्केट को इसका ब्रेकआउट देना पड़ा तभी हम पॉजिटिव मोमेंटम के बारे में सोचेंगे, नहीं तो उससे पहले हम सोच नहीं सकते, क्योंकि एक राउंड लेवल भी है। दूसरा, हम काफी दिनों से डिस्कस कर रहे थे 44,100 और 44,000 के बारे में, काफी दिनों से हम यहाँ पे डिस्कशन कर रहे थे इन चीजों के बारे में। आइए अब स्टेप बाय स्टेप सारी चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। अगर मार्केट आपको फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो इस सिचुएशन पे जब तक वो 44,000 का ब्रेकआउट नहीं देता, प्राइस ऊपर सस्टेन नहीं करता, पॉजिटिव साइड गलती से भी पोजीशन मत बना लेना, पहली चीज।
दूसरी चीज, अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया, प्राइस ऊपर सस्टेन कर गया, तब भी हाफ क्वांटिटी में काम करना है। क्यों? क्योंकि ऊपर एक और रेजिस्टेंस बैठा हुआ है 44,100। इन दोनों का हम काफी दिनों से डिस्कशन कर रहे थे। चीजें समझ में आपको भी दिख जाएगा, जैसे टेंथ को भी मार्केट ने इससे नीचे टाइम स्पेंड किया, फिर ब्रेकआउट दिया। आप 16 को देख सकते हैं, मार्केट इसी जोन पे सपोर्ट लेके बाउंस किया, और पीछे भी आपको बहुत सारी चीजें दिख जाएगी। मैंने जो आपको सामने दिखाई दे रहा था उस पर आपके लिए एक डिस्कशन कर दिया। लेकिन अगर मार्केट इसका भी ब्रेकआउट देता है तो आप यहाँ पे ट्रेड में बने रह सकते हैं और कुछ क्वांटिटी और ऐड कर सकते हैं। अगर इसके ऊपर प्राइस सस्टेन कर गया, मार्केट ने कोई रिट्रेसमेंट का प्राइस एक्शन बनाया किसी भी तरह का, तो मार्केट आपको मौका दे देगा। यहाँ तक ये चीजें क्लियर हो गई। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होगी, नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है इस सिचुएशन पे, इस सिचुएशन पे हमने पहले तो समझ ही लिया कि मार्केट का जो प्रीवियस डे क्लोजिंग है और प्रीवियस डे लो है, ये दोनों एक ही जोन में है। अगर नेगेटिव मोमेंटम आ गया तो हम प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन होने देंगे, उसी के बाद हम नेगेटिव साइड पोजीशंस के बारे में सोचेंगे। यहां तक चीजें क्लियर होगी, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना। वहीं पे अगर आपको गैप अप ओपनिंग मिलती है, उस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे दोस्तों? गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो बताने से पहले मैं आपके लिए बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो बनता है तो हमने पहले ही क्या समझा कि एक तो हमारे लिए रेजिस्टेंस ये है 44,000, दूसरा रेजिस्टेंस हमारे लिए है 44,100। अगर मार्केट कहीं ना कहीं 44,000 के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग देता है और यहां से ब्रेकआउट देके मोमेंटम देना शुरू करता है, तो तब भी हमारे लिए अगला रेजिस्टेंस यही रहेगा। इसके ब्रेकआउट के बाद अगर सीधे ब्रेकआउट मिल रहा है तो हमें मार्केट और क्वांटिटी ऐड करने का मौका देगा या दोबारा से एंट्री बनाने का भी मार्केट मौका देगा, पहली चीज। लेकिन अगर इसी के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग मिल जाती है 44,100, तो ट्रेड को आपको अवॉइड करना है जब तक कि मार्केट में हमारे लिए एक प्लेटफॉर्म क्रिएट नहीं हो जाता, यानी कि ये एक चलती ट्रेन बन जाएगी, ज़्यादा बड़ी आपको गैप अप ओपनिंग मिल जाएगी। बेहतर है प्राइस सस्टेन होने दो, फिर मार्केट को देखना है कि भाई ट्रेडिंग Day High को निकाल रहा है या फिर ट्रेडिंग डे लो को निकाल रहा है, उन सिचुएशंस के अकॉर्डिंग ही आपको आगे पोजीशंस के बारे में सोचना है। वहीं पे अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग मिलती है, गैप डाउन ओपनिंग के सिनेरियो में जैसे कि मैंने आपको बताया प्रीवियस डे क्लोजिंग और प्रीवियस डे लो दोनों एक ही जोन में है। अगर गैप डाउन ओपनिंग मिलती है तो इसका मतलब आपको दोनों का ब्रेकडाउन मिल रहा है। तो इस सिचुएशन पे ज्यादा बेहतर क्या रहेगा, अगर ज्यादा बड़ी गैप डाउन ओपनिंग मिल गई तो उस सिचुएशन पे ट्रेड को अवॉइड करना है, पहले प्राइस सस्टेन होने देना है। लेकिन अगर मार्केट प्रीवियस डे लो के आसपास ही आपको गैप डाउन ओपनिंग देता है और ब्रेकडाउन देके नीचे चलता है तो आपको यहाँ से नेगेटिव साइड और भी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। लेकिन नीचे की तरफ कुछ सपोर्ट्स का ध्यान रखना है जो कि हमने वन डे के टाइम फ्रेम पे डिस्कस किए थे। एक तो मार्केट ऑलरेडी ही सपोर्ट जोन पे है, दूसरा अगर नीचे और भी नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है तो ये वाला सपोर्ट जोन हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है कि इस पे मार्केट क्या रिएक्शन देगा, इसका ब्रेकडाउन देगा या फिर हमेशा की तरह जो इस पे आके बाउंस मार्केट करता हुआ आया है फिर से मार्केट बाउंस करता हुआ दिखाई देगा। इन चीज़ों पे हम फोकस करेंगे। लास्ट में मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि सभी कोर्सेज पे ऑफर कुछ ही समय के लिए 40% ऑफ कर दिया गया है। जैसे आप कोर्स पे जाएंगे अवेलेबल ऑफर के नीचे आपको कूपन मिल जाएगा, कूपन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका 40% ऑफ हो जाएगा। एंजॉय कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का लिंक है, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.